एसएससी जीडी 2022 45,000 से ज्यादा बम्पर वैकेंसीज के लिए लाखों स्टूडेंट्स मैदान में उतर चुके हैं और ये मैदान फतेह करने में testbook देगा आपका साथ। testbook लेकर आया है एसएससी जीडी स्पेशल बैच आखिरी जंग, जहां पर आपके हर सब्जेक्ट की पूरी तैयारी होगी डेली लाइव क्लासेस के साथ।
ज्योग्राफी के अब हर एक टॉपिक्स आसानी से आएंगे समझ।
जीए के हर टॉपिक पे होगी पैनी नजर।
अब मैथ का दूर होगा डर, क्योंकि चुटकियों में होगा हर क्वेश्चन हल।
जानेंगे अपने देश का इतिहास, बनकर सिपाही रचेंगे इतिहास।
रीजनिंग की हर प्रॉब्लम का मिलेगा आसानी से सोल्यूशन।
पॉलिटी के सारे सवाल मिलेंगे यहाँ।
हिंदी के हर टॉपिक की तैयारी होगी एकदम दमदार।
साइंस का हर टॉपिक होगा कवर।
अब जीडी में सफलता से रचेंगे इतिहास, क्योंकि testbook है आपके साथ। जुड़ना नहीं भूलिएगा 5 दिसंबर से testbook super coaching YouTube channel पर।
हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते and welcome to testbook dot com. I hope आप लोग स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे। Current Affairs का रिवीजन बहुत जरूरी है, तो आपके लिए लेकर के आया हूं तीन महीने के बीस शानदार क्वेश्चन। रैपिड फायर करना है, समय को गवाते नहीं है। जितने भी लोग जुड़ गए हैं, सुबह छह बज रहे हैं अभी, और जितने भी लोग यहाँ पर जुड़ गए, एक मिनट अभी कमी है छह बजने में, हम सभी उनके साथ करने वाले हैं रैपिड फायर राउंड। देखते हैं यहाँ पर कौन है जो बीस में बीस मारता है। बीस में बीस मारने वाले बच्चे जो है ना, वो यहाँ पर अपना नाम बताएंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन में, पहली बार हमने सीएसआईआर की पहली महिला डायरेक्टर जनरल का नाम देखा, उनका नाम क्या है? सतीश रेड्डी है, के एस वरप्रसाद है, डॉक्टर वी के दास है या एन कला सेल्वी है। पहली बार सीएसआईआर की हमारी महिला निदेशक के तौर पर किसको चुना गया है? साइंटिफिक एंड कल्चरल हमारा जो इंस्टीट्यूट एंड रिसर्च सेंटर है, यहाँ पर जनता बोली है सर एन कला सेल्वी होना चाहिए, बिल्कुल सही उत्तर है। ये देखिए मैंने यहाँ पर टिक कर दिया है, एन कला सेल्वी सही उत्तर हो जाएगा। चार नंबर वाले एक बार मुस्कुराओ, सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है, very very good morning to all. Jagdeep Dhankhar ji ने मार्गरेट अल्वा को हरा करके, मार्गरेट अल्वा को हरा करके हमारे वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव जीता। ये कौन से नंबर के राष्ट्रपति हैं? उपराष्ट्रपति हैं, है ना। वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव जीता है, उपराष्ट्रपति हैं। तो कल मैंने आप लोगों को स्टैटिक जीए में पूछा था उपराष्ट्रपति का आर्टिकल क्या होता है, तो यहां पर अगर देखेंगे तो यह हमारे चौदहवें नंबर के, फोर्टीन्थ नंबर के उपराष्ट्रपति के तौर पर चुने गए हैं। इन्होंने मार्गरेट अल्वा को हराया था चुनाव में, याद रखिएगा ये वेस्ट बंगाल के हमारे गवर्नर थे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, हमारे यहाँ पर आकाश एयर ने अपनी पहली उड़ान मुंबई से कहां के लिए भरी? जब मैंने क्वेश्चन कराया था उसके पांच दिन के बाद हमारे यहाँ पर जो सिलेक्शन पोस्ट का एग्जाम था उसमें पूछा गया था मुंबई से कहां के लिए। थोड़ा सा आ, सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पे पार्टिसिपेट करना है, कोई ऐसा नहीं होना चाहिए जो यहाँ पर धीमे धीमे चलेगा। सभी लोग यहाँ पर बोले हैं सही उत्तर होना चाहिए अहमदाबाद। तो मुंबई से अहमदाबाद की उड़ान यहाँ पर आकाश एयर ने भरी थी और ये प्रश्न एग्जाम में आ चुका है।
राष्ट्रमंडल खेलों में महिला टीम ने अंतिम मैच में किसको हरा करके कांस्य पदक जीता? जब सेमीफाइनल में टीमें हार जाती हैं उसके बाद से उनको कांस्य पदक के लिए दो टीमों के बीच में लड़ाई होती है। तो यहां पर इंडिया ने न्यूजीलैंड को हरा करके राष्ट्रमंडल खेलों में कांस्य पदक और मेंस टीम ने, ये महिला टीम थी, यहां पर सिल्वर मेडल हारा था, मतलब वो फाइनल में हमारे ऑस्ट्रेलिया से हार गई थी, तो सिल्वर मेडल उनको मिला था। अगला क्वेश्चन है, पीआईबी के महानिदेशक के तौर पर कौन है? प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के हमारे महानिदेशक के रूप में किसका अपॉइंटमेंट हुआ है? जल्दी से लोग यहां पर बताएंगे फटाफट। हम लोग पिछले हमारे जो तीन से चार महीने हैं जिसके क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा रहे हैं उसका रिवीजन कर रहे हैं, फिर हम लोग आज के Current Affairs पढ़ेंगे। जल्दी से उठना है अंगद, अब सोने का समय नहीं है। अश्वनी अक्षय, अब जो है वो युद्ध का समय है, युद्ध स्तर पर पढ़ाई करनी पड़ेगी। Satyendra Prakash is right answer, Satyendra Prakash यहां पर जितने लोग बोल रहे हैं जवाब सही है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, कारगिल पर हमने द्रास पर युद्ध पॉइंट का नाम गन हिल रख दिया है। अपनी गम गन के दर, बल पर हमने इस हिल को जीता था। What is the name of this point? पैंतालीस नब्बे है, तिरपन तिरपन है, तिरपन अठहत्तर है या इक्यावन चालीस है? जल्दी से जवाब देना है। तो मैंने आपको बताया था फाइव वन फोर जीरो का नाम अब गन पॉइंट के नाम से जाना जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे अगस्त के तीन महीनों में शानदार क्वेश्चन यहाँ पे आईटीबीपी के नए हमारे प्रमुख के तौर पर किसको चुना गया था, मतलब एडिशनल चार्ज किसको दिया गया और बाद में हमारे जो है अनीस दलाल बन गए। तो आईटीबीपी का जो एडिशनल चार्ज दिया गया था कुछ महीनों के लिए, कुछ महीनों के लिए वो थे सुजोय लाल थानसन। लेकिन हमने अक्टूबर के महीने में देखा कि हमारे अनीस दलाल जी को फुल टाइम यहां पर चुन लिया गया था। ठीक है, तो यहां पे सुजोय लाल थानसन होगा। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, country head of World Bank for India, हमारे वर्ल्ड बैंक के कंट्री हेड इंडिया के लिए कौन बनाए गए? यहाँ पे पेनी गोल्डबर्ग है, आर्ट क्रॉय है, कार्मेन रेनहार्ट है या अगस्त तानो कुहामे है। तो सारे स्टूडेंट्स का जवाब आ रहा है कि सर हम अगर डी की तरफ जाए, अगस्त तानो कुहामे, जितने लोग बोला सर चार नंबर होना चाहिए, बिल्कुल सही उत्तर दे रहे हैं, चार नंबर इस करेक्ट है। पिच ब्लैक नाम की एक्सरसाइज हम कौन से देश के साथ करते हैं? न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, यूएसए या कनाडा? जल्दी से, हमने सर ने क्या पूछा है, पिच ब्लैक नाम की एक्सरसाइज हमने किसके साथ की थी? ये वो हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट आते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया के साथ ये एक्सरसाइज की गई थी, ऑस्ट्रेलिया जितने लोग बोले जवाब सही है। हमारे यहाँ पर सीवीसी के प्रमुख के तौर पर अगस्त में किसका चयन हुआ? सीवीसी केंद्रीय सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर के तौर पर किसको चुना गया? तो यहां पर फिर से लोगों ने जवाब दे दिया है कि सुरेश एन पटेल जी के ऊपर टिक करिए, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। <coughs> ठीक है, Suresh N Patel is very correct answer. अगला क्वेश्चन है, आयुष्मान भारत योजना के तहत हमारे आयुष्मान कार्ड जारी किए गए, हमारे अभी तक जितने आयुष्मान कार्ड जारी किए गए हैं वो आपको बताने हैं। दस करोड़ है, पंद्रह करोड़ है, सोलह करोड़ है या अठारह करोड़ है? खुल के जवाब दीजिएगा जल्दी से। अभी तक हम लोग दो सौ के ऊपर नहीं गए, चार मिनट हो चुके हैं, जल्दी से खींचना आंकड़े को।
तो यहाँ पे जनता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए 18 करोड़ 50 लाख आयुष्मान कार्ड बांटे जा चुके हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये परियोजनाएं। आयुष्मान भारत हमारे पूरे वर्ल्ड की सबसे बड़ी हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है। नीतू घंघास ने राष्ट्रमंडल खेलों में गोल्ड मेडल जीता है। जो हमको 22 गोल्ड मेडल मिले थे उसमें एक नीतू घंघास का भी नाम है, है ना। आपको बताना है कि ये कौन से गेम से संबंधित है। तो सारे स्टूडेंट यहाँ पर खुल गए, पूरे स्टूडेंट यहाँ पर खुल करके जवाब दे रहे हैं कि सर ये बॉक्सिंग की बहुत धाकड़ खिलाड़ी है। बॉक्सिंग की धाकड़ खिलाड़ी की तरफ आप यहाँ पे टिक करके नंबर प्राप्त कर सकते हो। तो बॉक्सिंग की धाकड़ खिलाड़ी नीतू घंघास यहाँ पे दिखेंगे। भाला फेंक में नीरज चोपड़ा राष्ट्रमंडल खेलों में नहीं गए। महिलाओं में लेकिन यहाँ पर हमको कांस्य पदक दिलाया है जेवलिन थ्रो में, वो कौन है? गीता रानी है, पूजा रानी है, अन्नू रानी है, सविता रानी है। नीरज चोपड़ा जी को चोट लग गया था, इस वजह से वो नहीं गए थे। तो स्टूडेंट यहाँ पर बोले सर राष्ट्रमंडल खेल बहुत इंपॉर्टेंट है, इकसठ मेडल मिले थे और यहाँ अन्नू रानी जी ने हमें यहाँ पर भाला फेंक में कांस्य पदक जिताया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर 15 अगस्त के दिन स्टूडेंट ने पहली बार पहली बार स्टूडेंट को इसरो ने मौका दिया और उन्होंने एक सैटेलाइट को लॉन्च किया। भले वो फेल हो गया लेकिन उसका नाम क्या था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वो फेल हो गया लेकिन उसका नाम क्या था? तो यहां पर स्टूडेंट बोले सर वो फेल जरूर हो गया लेकिन उसका नाम था, इंपॉर्टेंट बन जाता है, आजादी सैटेलाइट, आजादी के दिन था इसलिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रमंडल खेलों में जो टॉप की टीम थी वो कौन सी थी? इंग्लैंड थी, न्यूजीलैंड, कनाडा या ऑस्ट्रेलिया? खुल करके जवाब देना है क्या होना चाहिए। राष्ट्रमंडल खेलों में टॉप की टीम कौन सी थी? तो यहाँ पे अंता बोली है सर सही उत्तर होना चाहिए हमारी जो ऑस्ट्रेलिया है वो नंबर एक की टीम थी। ये देख सकते हैं 178 मेडल उसको मिले थे, देख रहे हो ना, 178 मेडल यहां पर मिले थे और इंडिया का स्थान चौथे नंबर पे था, 61 मेडल, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जेम्स मरापे किस देश के प्रधानमंत्री बनाए गए? यहाँ पे साउथ अफ्रीका है, पापा न्यू गिनिया है, मलेशिया या न्यूजीलैंड है। 9 अगस्त को इनका चयन हुआ है। खुल के जवाब दीजिए सारे लोग। <coughs> तो यहाँ पे जनता बोली है सर अगर आप जेम्स मरापे की बात करेंगे तो ये शानदार हमारे प्रधानमंत्री हैं, कहाँ के? न्यू पापा गिनिया के ये प्रधानमंत्री बनाए गए थे 9 अगस्त। बी नंबर जवाब सही है। एफआईएच महिला हॉकी वर्ल्ड कप को किसने जीता है? एफआईएच हमारे महिला हॉकी वर्ल्ड को किसने जीता है? बेल्जियम, भारत, जापान या नीदरलैंड? जल्दी से जवाब देना है। पहली बार ये जो होस्ट कंट्री था उसने यहाँ पर इसको निपटा दिया है। तो जुलाई का ये हमारा टूर्नामेंट है, यहाँ पे जनता ने खुल के जवाब दे दिया है कि सर सही जवाब होना चाहिए नीदरलैंड। नीदरलैंड जितने लोग बोला जवाब सही है। अगला क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, यहां पर भारत ने किसको लेकर के wild conservation, wild life conservation और बायोडाइवर्सिटी के लिए टाई अप किया जुलाई में, और हमने यहां पर सितंबर में वहां से कुछ चीते भी लेके आए। चाड है, घाना है, सूडान है या नामीबिया है? जल्दी से जवाब देना है। <laughs> तो यहां पे जनता बोली है सर वो हमारा जो देश है जहां से हम चीते लेकर के आए उस देश का नाम है हमारे नामीबिया। नामीबिया के साथ हमने टाई अप किया था। ये देखिए हमारे यहाँ पर जो है वो हमने आठ चीते लेकर के आए हैं। बहुत बढ़िया, कूनो नेशनल पार्क में इनको रखा गया था। अब 21 की हमारे कैपेसिटी है कूनो नेशनल पार्क की, तो आठ लाए जा चुकी हैं और 12 जो है वो साउथ अफ्रीका से लाने की प्लानिंग चल रही है। तो शानदार तरीके से 20 चीते हो जाएंगे हमारे पास।
समझ रहे हो कि नहीं? आपको बताना है कि भारत की पहली अंडर वाटर ट्रेन जो कि पूरी तरीके से चालू हो गई है, कहां पर चल रही है अंडर वाटर ट्रेन? कहां पर? चेन्नई, कोलकाता, मुंबई, कोची या पोर्ट ब्लेयर। तो जनता यहां पर बोली है सर पहली अंडर वाटर ट्रेन जो कि हमारे हावड़ा से लेकर के, हावड़ा से शुरू होगी, हुगली नदी के नीचे जाएगी और जगह का नाम है कोलकाता। हुगली नदी के नीचे शानदार तरीके से बनाया गया। दोस्तों कोलकाता वही है जहां पर पहली बार 1984 में मेट्रो चली थी, ये वही जगह है। मलयालम फिल्म के निर्माता जिनको जेसी डैनियल अवार्ड मिला है, खुल करके जवाब दीजिए, जेसी डैनियल अवार्ड किसको मिला है? वीसी अभिलाष है, सलीम अहमद है, वी अजीत कुमार है या केपी कुमारन है? जितने भी बच्चों का यहां पर एग्जाम है, रोज मैं 20 क्वेश्चन आपको प्रीवियस कराऊंगा 4-6 महीने के रोज, तो तुम्हारा रिवीजन भी हो जाएगा और नए तो पढ़ेंगे ही। तो यहां पर जनता बोल रही है sir KP Kumaran, KP Kumaran is right answer. JC Daniel award जो है वो केपी कुमारन को मिला हुआ है। यहां पर सीएसआईआर जो हमारे अवार्ड है ये किस संस्था को दिया गया है? सीआईएआर अवार्ड जो है वो किस संस्था को दिया गया है? तो यहां पर अगर देखेंगे तो ये अवार्ड दिया गया है national academy of agriculture research को, कोई बात नहीं, national academy for agriculture research को दिया गया है। नारी को नमन जो योजना है ये किस राज्य सरकार की योजना है? नारी को नमन जो योजना है दोस्तों ये किस राज्य सरकार की, खुल करके बताना योजना है। तो यहां पर जनता बोल रहा है सर बस में हमारे सीटों को, बस में जो है उनकी हमारे चार्जेस को फ्री करने वाला हिमाचल प्रदेश नारी को नमन शुरू करने वाला है, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग यहां पर देख लेते हैं। हमारे यहां पर 3000 मीटर, भाई साहब 3 किलोमीटर को सिर्फ 9 मिनट में पूरा करने वाली पूरे वर्ल्ड की पहली एथलीट कौन बनी है? 3 किलोमीटर को सिर्फ हमारे 9 मिनट में पूरा किया है। हिमा दास है यहां पर, यहां पर हमारे दुती चंद है, पीटा ऐसा या पारुल चौधरी है। तो यहां पर जनता बोली है सर पारुल चौधरी के ऊपर टिक करिए। जितने लोग यहां पर पारुल चौधरी बोल रहे हैं मैं उन सभी को यहां पर बधाई देना चाहता हूं, सही जवाब हो जाएगा। अच्छा दोस्तों एक और क्वेश्चन है, हमारे यहां पर ऑल इंडिया ओलंपिक एसोसिएशन जो 1927 में बना था, पहली महिला अध्यक्ष के तौर पर नाम बताना है और 300 का आंकड़ा पार करना है इसमें हम लोगों को, जितने भी स्टूडेंट है 300 का आंकड़ा खुल करके सभी को पार करना है। तो यहाँ पे जनता बोली है सर पीटी उषा पहली बार किसी भी हमारे महिला के द्वारा इस पोस्ट को अधिग्रहित किया गया है। मैं यहाँ पर बधाई देना चाहूंगा सभी लोगों को, सभी ने यहाँ पर बिल्कुल सही उत्तर दिया है। <laughs> बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर जितने भी लोग बोल रहे थे सर पीटी उषा, उनको यहाँ पर नंबर मैं देना चाहूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, चौरानवे वर्ष में भवानी देवी ने भी विश्व मास्टर एथलीट में स्वर्ण पदक जीता था। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, फेमिना मिस इंडिया का खिताब जो है वो किसने जीता है? तो यहां पर जनता बोली है सर फेमिना मिस इंडिया का खिताब जीतने वाली जो महिला है अभी आपके सामने आ जाएगा। तो सभी लोग बोले सर सही उत्तर होना चाहिए हमारी पीटी सॉरी सिनी सेट्टी ने अवार्ड जीता है, तो सिनी सेट्टी के ऊपर टिक करके टिक कर सकते हैं। हमारे यहाँ पर जो नीलमणि फुक्कन है ये ज्ञानपीठ के विजेता है जो कि अभी पूछा गया था। ये देखिए हमारे हरनाज सिंधु मिस यूनिवर्स हैं, सभी को पता है। हमारी सेरलिन फोर्ड जो है मिसेज वर्ल्ड है, मिसेज वर्ल्ड समझ रहे हो ना।
हाँ, सिनी शेट्टी मिस इंडिया है, Khushi Patel Miss India world wide है, कैरोलिन विलोआंस्का मिस वर्ल्ड है और Pallavi Singh Miss Universe Divine है। अरे जितने लोग कर लेंगे एक बार जय हिंद लिख देंगे सर, हम निपटा देंगे। ये था हमारा रिवीजन। रोज ऐसे अगर 25 क्वेश्चन रिवीजन करें तो किसको किसको दिक्कत नहीं है, कितने लोग जो है वो फुल सपोर्ट करने वाले हैं। लेकिन अब कोई मोटिवेशन नहीं, मोटिवेशन जितना था हो गया। अब एग्जाम का टाइम है, आज 6 तारीख है, आज सीएचएसएल का नोटिफिकेशन आने वाला है, एसएससी सीएचएसएल का नोटिफिकेशन आने वाला। कितने लोग ये साल में पूरी ताकत, मैं मेरा सिलेक्शन लेने वाला नहीं, पूरी ताकत लगाने वाले हैं। जितनी उनके अंदर ताकत है, जितनी एनर्जी है, पूरी एनर्जी लगाने वाले हैं, क्योंकि कल को ये मलाल नहीं होगा कि हमने जो है वो तैयारी नहीं की, हमने जो है वो प्रैक्टिस नहीं की। समझ रहे हो कि नहीं? पूरी ताकत लगा देनी है और मैं तुम्हारे साथ खड़ा रहूंगा। रोज 25 क्वेश्चन कराऊंगा पुराने, देखते हैं कि कहां से क्वेश्चन बाहर जाएगा। ठीक है, चलिए, तो होमवर्क जो कल हमने दिया था सिर्फ 36 लोगों ने किया है। आज से होमवर्क देना सोच रहा हूं बंद कर दूं क्या? बंद कर दूं क्या? होमवर्क देने के 36 लोगों ने सिर्फ किया है कमेंट, ये बिल्कुल इना चौलबे, एकदम ना चौलबे। आपको बताना था यहां पर in which year red sand dunes of Vizag get the geo heritage site. ये देखिए हमारे विशाखापट्टनम में जो रेड रेड हमारा डेजर्ट का जो सैंड है, अरे क्या हो गया, इसको हमारे यूनेस्को हेरिटेज साइट दिया गया था 2014 में। यूनेस्को नहीं, ज्योग्राफिकल हेरिटेज साइट दिया गया था 2014 में, जो अभी काफी चर्चा में रही। अगला क्वेश्चन अगर यहां पर देखेंगे तो कौन सा था? अगला क्वेश्चन यहाँ पे हमारे था कनेर वैली जो नेशनल पार्क है ये कहां पे है? कनेर घाटी जो हमारा नेशनल पार्क है ये कहां पर है? तो दोस्तों ये जो हमारा नेशनल पार्क है ये हमको देखने को मिलेगा छत्तीसगढ़ में, जहां पर हमारे आप देख सकते हैं जहां पर हमारे 200 से भी ज्यादा पक्षियों की प्रजाति देखी गई है, जो कि अपने आप में वर्ल्ड रिकॉर्ड है। 200 से ज्यादा पक्षी इसमें देखे गए हैं, इसलिए चर्चा का विषय है। तो स्टैटिक को करंट से कनेक्ट करता हुआ यह होमवर्क होता है, समझ रहे हो कि नहीं? अगला आप यहाँ पे देख सकते हैं होमवर्क क्या सर ने दिया था। अगला होमवर्क यहाँ पे देखेंगे कि नाटो वेंटर जो पॉली पॉलीडोनट्स हैं ये कहां पर आपको what is है, तो ये क्या है, ये एक तरीके का हमारा बिल्कुल ये हमारा एक डायनासोर था जो कि हमारे जुरासिक काल में देखा गया पक्षी के तरीके, जिसके अवशेष अभी मिले हैं, है ना। पॉलीडोनट डोनाटॉट्स ये हमारा एक डायनासोर है जो यहां पर आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों ये था होमवर्क। जिन लोगों ने नहीं बनाया वो देखिए अब भी यहाँ पे मैं फिर से बोल रहा हूं कि होमवर्क बनाइए। हेडलाइन शुरू करने से पहले मैं सभी लोगों से चाहूंगा साढ़े तीन सौ नहीं तीन सौ सत्तर लोग यहां पर हो जाएं। एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, जल्दी से हमारे क्लास को शुरू हुए तेरह मिनट हो चुके हैं, पच्चीस क्वेश्चन का रिवीजन हो चुका है, हम लोगों ने होमवर्क क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं, हेडलाइंस पे आ रहे हैं जल्दी से। और बाकी के लोग यहां पर फिर से जय हिंद लिख सकते हैं, क्योंकि जो हिंद का नहीं वो किसी का नहीं। तो जल्दी से, अरे तीन सौ चौरासी हो गए। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, Karnataka government nominate corporate to higher education council. यहां पर कर्नाटक हमारे जो गवर्नमेंट है उसने कॉर्पोरेट्स को जिम्मेदारी दी है कि आप एजुकेशन को बढ़ाए।
यहां पे नामदा क्राफ्ट, नामदा होता है भेड़ से निकाली गई हमारी ऊन से गलीचे बनाने का सिखाएगी हमारे पीएम प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0। जो लोग बोलते हैं सर स्कीम कहां से आएगी, तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का तीसरा संस्करण 2022 में शुरू हो चुका है। एक बार याद रखना है, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का तीसरा संस्करण कहां पे शुरू हुआ? कश्मीर से शुरू हुआ। नामदा क्राफ्ट को यहां पर हमारे रिप्रेजेंट किया गया है, याद रखिएगा, रोज रोज याद कर रहे हैं आपको आपकी योजना है। <clears throat> अगला क्वेश्चन आपके सामने, उदयपुर में जी ट्वेंटी शेरपा की मीटिंग शुरू हो चुकी है, 4 से 7 को शुरू होनी थी, तो जी ट्वेंटी की शेरपा मीटिंग हमारे उदयपुर, झीलों के शहर उदयपुर में हो चुकी है। अगला क्वेश्चन, यहां पर हमारे एक निशानेबाज ने धमाका कर दिया है, सरजोत सिंह ने, सबरजोत सिंह ने डबल गोल्ड, एक गोल्ड नहीं दो गोल्ड मेडल जीत चुके हैं अपने नेशनल प्रतियोगिता में, तो सबरजोत सिंह को यहां पर बधाई देना चाहेंगे। ऑस्ट्रेलिया के स्पिनर ने नौवां सबसे ज्यादा विकेट लेने का जो रिकॉर्ड है वो अपने नाम कर लिया। इन्होंने डेल स्टेन साउथ अफ्रीका की मशीन गन को जो है वो पीछे छोड़ दिया है। तो साउथ अफ्रीका की मशीन गन को पीछे छोड़ने वाले आप देख सकते हैं ये नेथन लॉयन है और ये कहां के, ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर है। अगला क्वेश्चन यहां पर शूटर से रुद्रांश ने यहां पर आईआईएसएफ प्रेसिडेंटल कप जीत लिया है इजिप्ट में। मिस्र का आईआईएसएफ प्रेसिडेंशियल कप मतलब ऑल इंटरनेशनल शूटिंग शूटिंग का जो फेडरेशन का प्रेसिडेंशियल कप है वो किसने जीता है? तो सारे वर्ल्ड में हिंदुस्तानी का नाम, हिंदुस्तान का नाम ऊपर किया है रुद्रांश पाटिल ने। तो यहां पर आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है रुद्रांश का नाम। अगला क्वेश्चन है, ऑस्कर को एक नहीं दो बार जीतने वाली जूलिया रिचर्ड हमारे बीच अब नहीं है और हम सभी की तरफ से जूलिया मैम को भाव भरी श्रद्धांजलि। तो जूलिया जी को ऑस्कर कब कब मिला आगे डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। NADA developing app to assist athlete verify medicine with the prohibited substance. कई सारे हमारे ऐसे एथलीट होते हैं जिनको पता ही नहीं होता कि कौन सी मेडिसिन जो है वो हमारी मना की गई है, कौन सी मेडिसिन नहीं लेनी है। तो इसके लिए नाडा ने एक ऐप बनाई जिसमें उन्होंने साफ तौर पे बता दिया कि ये ये चीजें, ये ये हमारे सब्स्टिट्यूट आप नहीं ले सकते हैं, नहीं तो आप डोपिंग फेम फंस जाएंगे। विजय हजारे का टूर्नामेंट समाप्त हो गया है। विजय हजारे जो क्रिकेट का टूर्नामेंट था, सौराष्ट्र ने इसको महाराष्ट्र को हरा करके जीत लिया है। डिटेल में बात करेंगे, जयदेव उनटकट हमारे सौराष्ट्र के कप्तान थे, महाराष्ट्र को हरा करके शानदार तरीके से जीत लिया है। प्लेयर ऑफ द मैच कौन था, प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट कौन था, सब डिटेल में बताएंगे। अगला क्वेश्चन है, यहां पर आरबीआई ने बैंकों के लिए, कोऑपरेटिव बैंकों के लिए कुछ नॉर्म्स बनाए हैं, कुछ नेम एंड रेगुलेशन बनाए हैं, बात करेंगे। यहां पे कैथलीन रुडेल सुपर इनफाइंड, इन्होंने अपने बेलिया गिलफोर्ड प्राइज को जीता है। तो बेलिया गिलफोर्ड जो हमारा अवार्ड है इसको किसने जीता है? तो कैथरीन रेडल ने जीता है। तो हमारे काम की चीज है ये, Katherine Riddle win the Galia Guilford prize, याद रखना, अभी पूछेंगे। ये कैथलीन रेडल है।
और जो कि हमारे गिलफोर्ड प्राइज को जीता हुआ है। अगला क्वेश्चन है चिपको मूवमेंट, किताब का नाम है भाई साहब। चिपको मूवमेंट को कमला देवी चट्टोपाध्याय प्राइज से सम्मानित किया गया है। एग्जाम में पूछेगा कमला देवी चट्टोपाध्याय एनआईएफ बुक जो है ये प्राइज किसको दिया गया है? चिपको मूवमेंट नाम की किताब को दिया गया है। शेखर ने इस किताब को लिखा हुआ है, शेखर पाठक जी के द्वारा लिखी गई किताब को यह अवार्ड मिला है। तो यहां पर हमारे पीपल मूवमेंट्स, चिपको मूवमेंट की जो किताब थी, ये किताब का नाम है, ये देखिए किताब है, कमला देवी चट्टोपाध्याय प्राइज है। यहां पर गीता दिवस की हमारे 5159वीं एनिवर्सरी मनाई गई। जब हमारे भगवान ने देखा, श्री कृष्ण भगवान ने अर्जुन जो है वो युद्ध ही नहीं करने को तैयार है, तो गीता का उपदेश दिया और आज उसके 5159 वर्ष कंप्लीट हो चुके हैं। रोहित शर्मा इंडिया में छठे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। इन्होंने नौ हजार चौरासी रन के साथ मोहम्मद अजरुद्दीन का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। ये छठे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए। तो हिट शर्मा के ऊपर बात करेंगे अभी आज हम। हमारे यहां पर नेशनल सॉइल डे का शुरुआत हो चुकी है, बात करेंगे मृदा दिवस क्या होता है और इस बार का थीम क्या था। उन्नति हुड्डा ने यहां पर एक और इतिहास रच दिया है। यो हमारे एशियन जूनियर चैंपियनशिप जो कि अंडर 17 कैटेगरी में हमारे देश को नई पीवी सिंधु मिल गई है, नई पीवी सिंधु मिल गई है। नाम जरा एक बार सभी लोग कमेंट करेंगे, नाम क्या है नई पीवी सिंधु का? उन्नति हुडा। ये नई पीवी सिंधु है जिनको यहां पर एशियन जूनियर चैंपियनशिप में आप देखेंगे अंडर 17 कैटेगरी में। नेवी डे 4 सितंबर को हमारा सेलिब्रेट किया, सभी ने देखा। यहां पर आप देखेंगे तो 119वीं स्टेट इंश्योरेंस की जो मीटिंग है उसको भूपेंद्र जी ने, भूपेंद्र यादव जी जो कि हमारे एनवायरमेंटल मिनिस्टर है, उन्होंने संबोधित किया। अबू धाबी में स्पेस डिबेट, स्पेस डिबेट मतलब साइंस को लेकर के, स्पेस साइंस को लेकर के जो अबू धाबी में डिबेट हुई उसमें हमारे देश के साइंस मिनिस्टर, ये कौन है यार, ये कौन है, उधमपुर से जीत करके आए हैं, साइंस मिनिस्टर है, इनको यहां पर मुख्य अतिथि के तौर पर चुना गया है। तो जनता बोली है सर ये जितेंद्र सिंह है, ये वही है जिन्होंने हाइड्रोजन की बस शुरू की थी, ये वही है जिन्होंने हमारे यहां पर जम्मू कश्मीर में विज्ञान यात्रा पत्रिका की शुरुआत की, ये वही है जितेंद्र सिंह। अगला क्वेश्चन है, लद्दाख ने पहला dark night sky reserve sanctuary की शुरुआत कर दी है, जहां पर बड़े-बड़े टेलीस्कोप लगाए जाएंगे और यहां पे जाएंगे कभी तो आपको यहां पर बड़े-बड़े सितारे, ग्रह, नक्षत्र सब दिखाई देंगे। तो यहां पर हमारी लद्दाख इंडिया की पहली डार्क नाइट स्काई रिजर्व की शुरुआत कर रही है। तो दोस्तों ये थे हमारे महत्वपूर्ण, हमारे क्या महत्वपूर्ण जो आप जिसको बोल सकते हैं हेडलाइंस।
अब हम लोग इसको आपके दिमाग में फिक्स करने के लिए, आपको सुखाने के लिए, सिखाने के लिए, सुखाने के लिए नहीं, लेकर के आए हैं क्विज और डिटेल वर्जन। लेकिन आपको अगर यहां तक की हेडलाइंस थोड़ी बहुत दिमाग में गई है, वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके 300 के ऊपर लेके जाते हैं। देखो मैंने भी लाइक नहीं किया है, तो जितने भी लोग यहां तक पहुंच गए हैं और वो तैयार हैं क्विज को सॉल्व करने के लिए, डिटेल में पढ़ने के लिए, तो जल्दी से लाइक वाला बटन दबाएंगे, 300 के ऊपर लाइक को लेकर चलते हैं। बहुत बढ़िया, जिन्होंने लाइक कर दिया ऑलरेडी वो थम्स अप बना देंगे। <laughs> तो सबसे पहला क्वेश्चन यहां पर आप देख सकते हैं, कश्मीर में नर्मदा शिल्प और संरक्षित पुनर्जीवित करने के लिए हमारे यहां पर कौन से स्कीम का, कौन सी योजना का तीसरा वर्जन शुरू किया जा रहा है, थर्ड वर्जन। <laughs> तो यहां पे अंता बोली है सर तीसरे वर्जन की बात कर रहे हैं। <laughs> सर तीसरा वर्जन जिन्होंने शुरू किया है वो है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का तीसरा संस्करण आप यहां पर देखेंगे, जो कि हमारे कश्मीर में नामदा शिल्प को संरक्षित करने और उसको वापस से रिवाइव करने में, पुनर्जीवित करने में मदद कर रहा है। दोस्तों प्रधानमंत्री जो कौशल विकास योजना है ये हमारे कश्मीर के कारीगर, बुनकर और हमारे जो कि जो भी कश्मीर से संबंधित अपने शिल्प को आगे ले जाने के लिए बनाया गया। अब ये नामदा शिल्प है क्या चीज, तो ये हमारे भेड़ से ऊन निकाल करके उसका गलीचा बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। नामदा शिल्प आपको कहां पर देखने को मिलेगा, भेड़ से ऊन निकाल करके उसका गलीचा बनाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और इसी के साथ हमारे यहां कश्मीर से पीएम प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का तीसरा चरण शुरू हो गया। कौन सा दोस्तों, तीसरा चरण शुरू हो गया। तो आपसे एग्जाम में जरूर पूछेगा प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का तीसरा संस्करण कहां से शुरू हुआ, तो आपको बोलना है कश्मीर से। नामदा शिल्प जो है ये क्या है, ये हमारे भीड़ के भेड़ के ऊन से गलीचा बनाने में है ना इसका इस्तेमाल होता है। समझ गए कि नहीं, कितने लोग बना लेंगे। Rug made by the wool of sheep, कितने लोग ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में आया तो उसको रगड़ देंगे, जल्दी से बताना है सर हम रगड़ देंगे। गलीचा क्या होता है, गलीचा जो है जो आप देख सकते हैं एक तरीके से कालीन की तरीके होता है। कालीन जानते हो, कालीन डोर, जिसको हम लोग डोर मेट की तरीके बोल सकते हैं। <laughs> ठीक है, अगर हम यहां पर देखें तो जम्मू एंड कश्मीर कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। पहले ये हमारा पूरा एक राज्य हुआ करता था, है ना, पूरा एक राज्य था, लेकिन 2019 में क्या हुआ, इसके हमारे टुकड़े कर दिए गए, मतलब इसको दो भागों में तोड़ दिया गया। सबसे पहले तो हमारा 1947 में ये वाला जो हिस्सा है ये हमारा पीओके कहलाता है, पीओके कहलाता है। और ये जो हमारा हिस्सा है यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां पर हमारे अस्काई चाइना का, चाइना ने भी इसको ले रखा है। तो अभी हमारे पास अगर देखेंगे तो ये जो अधिकार है जिसमें इंडिया पूरी तरीके से अधिकृत है।
अब देखिए यहां पर हमारा फिर क्या हुआ 2019 में, इसमें भी हमने क्या कर दिया, ये हमारे जम्मू कश्मीर के नाम से जाना जाता है ये वाला हिस्सा, और ये वाला लद्दाख के नाम से जाना जाता है। अब ठीक है, यहाँ की कैपिटल क्या है, यहाँ की जम्मू कश्मीर की कैपिटल श्रीनगर है, सभी को पता है श्रीनगर यहाँ की कैपिटल है। और यहाँ पे अभी हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर है, अभी सीएम नहीं है, तो लेफ्टिनेंट गवर्नर का नाम है मनोज सिन्हा जी। मनोज सिन्हा जो है यहां पर आपको लेफ्टिनेंट गवर्नर के तौर पर दिखाई देंगे, ठीक है। और लद्दाख हमारी दूसरी यूनियन टेरिटरी बन गया। यहाँ के जो कैपिटल है ये लेह है, लेह यहाँ की कैपिटल है। और यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर दोस्तों कौन है, यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर है, सभी को पता है आर के माथुर। आर के माथुर जो है ये यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर है, ठीक है। अगर मुझे जम्मू कश्मीर से जाना है कहां पर, लेह में, या मुझे लद्दाख यूनियन टेरिटरी में जाना है, तो मुझे पार करना पड़ेगा जोजिला पास। जोजिला पास जो है ये मुझे पार करके जाना पड़ेगा। अगर मैंने इसको पार नहीं किया तो मैं जम्मू कश्मीर से लद्दाख नहीं जा पाऊंगा, ठीक है। तो जोजिला पास कहां पे है, याद रखना, जम्मू कश्मीर को लद्दाख से कनेक्ट करता है। अच्छा, मुझे हिमाचल प्रदेश से लेह में जाना है तो मुझे कौन से पास को, कौन से दर्रे को पास करना पड़ेगा? ये नीचे हिमाचल प्रदेश है, हिम का आंचल यहां पे है, तो कौन से दर्रे को पास पार करना पड़ेगा? तो यहां पे जनता बोली है सर अगर आप हिमाचल प्रदेश से जाना चाहते हैं लद्दाख में तो इस दर्रे का नाम बाबू क्या है, रोहतांग पास। रोहतांग पास को पार करके जाना पड़ेगा। यहीं पे अटल टनल बनी है, नहीं तो आप बारालाचा पास को भी पार करके जा सकते हैं, बारालाचा पास को। Are you getting my point? सभी को याद रखना है। तो अटल टनल कितनी लंबाई है इसकी, 9.02 किलोमीटर ये अटल टनल की लंबाई है। <coughs> अटल टनल की लंबाई है, अटल टनल की लंबाई है, याद रखिए कहां पर है, रोहतांग पास हिमाचल प्रदेश से लद्दाख को कनेक्ट करता है। अरे बोलो भाई, क्लियर है? आशीष बोला सर कंफ्यूजिंग है। अरे आशीष कुछ नहीं कंफ्यूजिंग है यार, जिंदगी में ऐसा काम करना है कि आशीष यादव का नाम सूर्य प्रकाश, सूर्य प्रकाश यादव की तरह हो जाए। क्या नाम है? सूर्य प्रकाश यादव ही नाम है ना उसका। <coughs> हाँ, हम तो सूर्या बोलते हैं। तो इसी तरीके से काम करना है, ये सब कंफ्यूजन को क्लियर करो यार, अकेले बैठ के क्लियर करो। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, यहां पे 4 से 7 सितंबर को जी ट्वेंटी की शेरपा बैठक कहां पर हो रही है? और यहां पे हम चाहते हैं जो नए बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं 600 आंकड़े को लेकर चलते हैं, 600, 600 आंकड़े को लेकर के चलते हैं जल्दी से। तो यहां पे जनता बोली है सर जी ट्वेंटी की जो शेरपा बैठक है ये हमारे जयपुर, उदयपुर, कोटा, जैसलमेर में अगर बात करें तो यहां पर हमको देखने को मिलेगी कहां, उदयपुर में। उदयपुर में ये हमारी बैठक हो रही है। तो जी ट्वेंटी की इस बार की जो हमारी सारे कंट्रीज की बैठक हुई ये बाली में हुई। <coughs> बाली में हुई, याद रखिएगा। और अब हमारी जो बैठक है मतलब 2023 में हमारे पूरे साल के लिए जो अध्यक्ष बन गया है, प्रेसिडेंट बन गया है, जिसको बनाया गया है, वो है हमारा भारत। इंडिया जो है यहां पर प्रेसिडेंट के तौर पर चुना गया है जी ट्वेंटी के, ठीक है। 2023 में नई दिल्ली में बैठक होगी। दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो यहां पर शेरपा की बैठक कहां पर होगी? <coughs> शेरपा की बैठक उदयपुर में होगी शानदार तरीके से। हमारे वित्त मंत्रियों की, फाइनेंस मिनिस्टर की बैठक कहां पर होगी? तो ये बंगलौर में होगी फरवरी में। कहां पर होगी? बंगलौर में होगी फरवरी में। याद रखिएगा हमारे इस बार का जो थीम है जी ट्वेंटी का, one one world one family, वसुधैव कुटुंबकम हमारे यहां बोलते हैं, वन वर्ल्ड वन फैमिली। ये इस बार के थीम के साथ जी ट्वेंटी की जो बैठक है वो श्रीनगर से जी ट्वेंटी की बैठक नई दिल्ली में शिफ्ट कर दी गई है। श्रीनगर से जम्मू कश्मीर से कहां? नई दिल्ली में होगी पूरी बैठक। अब यहां पे बात करते हैं कि 4 से लेकर 7 सितंबर तक हमारे यहां पर जी ट्वेंटी की शेरपा बैठक हो रही है और इसकी अध्यक्षता बाबू कौन कर रहे हैं? इसकी अध्यक्षता कर रहे हैं हमारे अमिताभ कांत। जी ट्वेंटी के हमारे जो दूत है, जो उनके शेरपा है, जो उनके रिप्रेजेंटेटिव हैं, वो आकर के इंडिया में इंडिया की स्थिति को समझेंगे, इंडिया के बारे में बात करेंगे। और यहां पर जो सितंबर 2023 में कंट्री हेड, सारे देश के जो प्रमुख आएंगे उसका जायजा लेंगे। ये देखिए जी ट्वेंटी का लोगो यहां पे लॉन्च किया गया है, ये कमल का फूल हमारा उन्हें बीजेपी भी खेला कर गई है, खेला कर गई है भाई साहब। जो दो हज़ार चौबीस में चुनाव है तो खेला हो गया यहाँ पे। One earth one family one future, ये इस बार का थीम है। One earth one family one future ये थीम है। देख सकते हैं ये अमिताभ कांत जी हैं जो कि हमारे जी ट्वेंटी के शेरपा है। अब ये बैठक कहां पर हो रही है? तो उदयपुर में हो रही है। तो उदयपुर में ये बैठक आपकी होते हुए दिखाई दे रही है जो कि हमारे राजस्थान का हिस्सा है। राजस्थान की कैपिटल आपको जयपुर में दिखाई देगी। जयपुर हमारे राजस्थान की कैपिटल है। और यहां पे हमारा जो अरावली पर्वत है, जिसके इस वजह से ये वाला जो हिस्सा है, यहां पर अरावली की पर्वत की वजह से यहां पर पूरा सूखा पड़ा रहता है, बारिश नहीं होती है। जैसलमेर, बीकानेर है ना, गंगानगर, यहाँ पे अरावली पर्वत की वजह से बारिश नहीं होती है। पॉपुलेशन यहाँ पे लगभग सात करोड़ है। <laughs> एस्टेब्लिशमेंट डे देखेंगे, एस्टेब्लिशमेंट डे जो है वो 30 मार्च 1949 को दिखाई देगा। लिटरेसी रेट जो है वो 6.1, 66.1% है। चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत जी हैं, है ना। बीच बीच में जो है सचिन पायलट का नाम आता है, ये बेचारे नाराज हो जाते हैं। कलराज मिश्र जो है वो गवर्नर है। यहाँ पे गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र आपको दिखाई देंगे। काफी शानदार ये हमारे राजपूतानाओं की लैंड राज, हमारे राजस्थान है। चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहां पर पैंसठवीं राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप में दोहरा स्वर्ण पदक किसने जीता? एक नहीं भाई साहब, दो दो तो लड़का जीत लिया। हमारे यहां पर पैंसठवीं निशानेबाजी चैंपियनशिप हुई और यहां पर स्वर्ण पदक दोहरा किसने जीता? जल्दी से खींचना है सभी को। तो यहाँ पे अंतर बोली है सर चिराग शेट्टी, सबरजोत सिंह, सागर डांगी और डीपी मनु। अगर हम इनमें टिक करेंगे तो हमारे सबरजोत सिंह के ऊपर टिक करके आप नंबर प्राप्त कर सकते हैं। तो सबरजोत सिंह यहां पर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएंगे। तो हरियाणा के सबरजोत सिंह 2 दिसंबर को पैंसठवीं राष्ट्रीय चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। सबरजोत सिंह मुकाबले में स्वर्ण पदक में हमारे वायुसेना के गौरव राणा को हरा करके ये जीता है। तो यहां पर एक बार सभी लोग बधाई दे देंगे। सरबजोत सिंह दो दो गोल्ड जीतने वाले पैंसठवीं राष्ट्रीय निशानी चैंपियनशिप में। सरबजोत सिंह के लिए सभी लोग एक बार ताली बजाएंगे। ताली बजाने से जानते हो क्या रहता है? निन्यानवे प्रकार की बीमारियां दूर होती हैं और साथ ही साथ आपको ये सरबजोत सिंह का नाम कभी नहीं भूलोगे, जिंदगी में नहीं भूलोगे। और अब ये बताना कि ये कहाँ के हैं, तो मुझे लगेगा कि भैया मैं सूरज को दिया दिखा रहा हूं, सूरज को दिया दिखाने के बराबर हो जाएगा। तो आपको याद रखना है ये हमारे कहाँ के, हरियाणा के, हरियाणा पंजाब के। यहाँ पे आप देख सकते हो बैडमिंटन में हमारे जो सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी हैं, इन्होंने शानदार तरीके से साढ़े हमारे फ्रेंच ओपन का बैडमिंटन टाइटल जीता है। हमारे सागर डांगी ने आई हमारे जो शूटिंग वर्ल्ड कप है उसमें गोल्ड और सिल्वर मेडल जीता हुआ है, दोनों इन्होंने जीता हुआ है। और डीपी मानू जो ऑप्शन में थे, ये हमारे national open athlete championship Bengaluru में इन्होंने डिस्कस थ्रो में, है ना, डिस्कस थ्रो में बेस्ट थ्रो नहीं, जेवलिन थ्रो में, भाला फेंक में इन्होंने सबसे बढ़िया भाला फेंका है। तो इस तरीके से ये सारे नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यहां पर टेस्ट क्रिकेट में नौवें सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज साउथ अफ्रीका के डेल स्टेन को पीछे छोड़ करके कौन बन गए? नाथन लियान बन गए, पैट कमिंग्स बन गए, जोश हेजलवुड है या मिचेल स्टार्क है। तो ये सारे के सारे नाम ऑस्ट्रेलिया के आपको दिखाई दे रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया के ये सारे के सारे नाम हैं। और यहां पर डेल स्टेन के रिकॉर्ड को तोड़ करके, डेल स्टेन के चार सौ उनतालीस यहां पे विकेट थे, इनके रिकॉर्ड को तोड़ करके चार सौ चालीस विकेट लेने वाले ऑस्ट्रेलिया के स्पिनर बन गए। तो ऑस्ट्रेलिया के स्पिनर कौन है? Nathan Lyon. अब आपसे पूछेगा, जिनको क्रिकेट में इंटरेस्ट नहीं है वो ध्यान से सुन ले भाई साहब, जिनको इंटरेस्ट नहीं है वो ध्यान से सुन ले, ये ऑस्ट्रेलिया के स्पिनर है, टेस्ट मैच में खेलते हैं। गंजे हो गए यार, अभी तो ये बाल वाली फोटो है, ये गंजे पूरे एकदम सफा चट है इनके बाल। तो ऑस्ट्रेलिया के हमारे स्पिनर ने नौवें सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले डेल स्टेन का जो रिकॉर्ड था उसको तोड़ दिया। <laughs> वेस्ट इंडीज के खिलाफ ऑस्ट्रेलिया का टेस्ट मैच चल रहा है, यहां पर इन्होंने नेथन लियोन ने अपने विकेट लेकर के चार सौ चालीस का आंकड़ा जो है वो हासिल कर लिया। यहां पर अगर हम बात करते हैं टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज्यादा जो विकेट है वो किसके नाम पे है, तो मथैया मुरलीधरन। मथैया मुरलीधरन को आप देखेंगे तो एक सौ तैंतीस मैचों में आठ सौ विकेट का रिकॉर्ड भाई साहब, आठ सौ विकेट लिए। और उसके बाद से दूसरे नंबर पे कौन आते हैं, तो आप सभी को पता होगा एक सौ चौबीस मैचों में सात सौ आठ विकेट लेकर के नो स्पिन नाम की किताब लिखने वाले हमारे सभी लोगों के बहुत फेवरेट और इस साल हम सबको छोड़ करके जाने वाले ये दूसरे खिलाड़ी हैं जो कि यहां पे विकेट लिए। मेरे हिसाब से मुरलीधरन हो गए, अनिल कुंबले हो गए, इनके लिए ये विकेट लेना ज्यादा कठिन नहीं था। मतलब कठिन तो था, बहुत कठिन था, लेकिन शेन वॉर्न के लिए बहुत कठिन था क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की जो पिचेस होती हैं वो हमारी स्पिन को नहीं, वो फास्ट बॉलिंग के लिए सपोर्टेड होती हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं शेन वॉर्न नो स्पिन किताब इनकी पूछी गई थी और बैंकॉक में इनका दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया। तो दोस्तों इस तरीके से आप देख सकते हैं यहां पर सेन वॉर्न हमारे दूसरे नंबर पे हैं, मुरलीधरन नंबर एक पर है और नौवें नंबर पर पहुंच गए हमारे कौन, नेथन लॉयन। समझ रहे हो कि नहीं? अनिल कुंबले तीसरे नंबर पे है, उनके विकेट सब तुम लोग बताओ यार, हमें दो के याद है, है ना। तो अनिल कुंबले तीसरे नंबर पे है, यहां पर याद रखिएगा 619 विकेट है उनके, हमको याद है भाई साहब, अनिल कुंबले का विकेट भूल जाएंगे। 619 विकेट जो है वो अनिल कुंबले के पास है। <clears throat> पाकिस्तान का तो भाई साहब पूरा का पूरा मतलब कितने रन बनने वहां पे पिचेस में, <laughs> इंग्लैंड गई ठोक ठोक के उनको बराबर कर दिए। तीन दिसंबर 2022 को मिस्र के काहिरा में आयोजित international shooting sport federation president cup में किसने स्वर्ण पदक जीता? रूहान बोपन्ना है, शिव थापा है, सागर डागर है या रुद्रांश पाटिल है? जल्दी से बताना है। तो यहां पे अगर हम लोग देखेंगे तो यहां पर हमारे इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन में जिन्होंने यहां पर गोल्ड मेडल हमारे को जिताया है, गोल्ड मेडल दोस्तों यहां पर जिन्होंने जिताया है और नंबर एक पर बने हुए हैं। देखिए जब हमारे कोई इंडियन नंबर एक की पदवी पे खड़ा होता है, जब नीरज चोपड़ा खड़े हुए थे तो सिर्फ नीरज चोपड़ा नहीं, हम सभी भारतीयों का गर्व सर जो है <coughs> उड़ जाता है, हम सभी एक हो जाते हैं। तो स्पोर्ट्स जो है ना ये सभी को एक करके जोड़ने वाला हमारा इवेंट होता है। तो यहाँ पर रुद्रांश हमारे जो रुद्रांश पाटिल है, देख सकते हैं मिस्र में आयोजित इंटरनेशनल शूटिंग फेडरेशन का जो प्रेसिडेंशियल कप है, इसमें 10 मीटर राइफल प्ले में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता और नंबर एक की पदवी हासिल की। यहां पर एक बार रुद्रांश पाटिल किस गेम से संबंधित है पूछा जाएगा, तो ये हमारे 10 मीटर राइफल चलाते हैं, शूटिंग से संबंधित है और काफी शानदार खिलाड़ी हैं। याद रखिएगा इस बार के हमारे जो खेलो गेम्स हैं वो काफी इंपॉर्टेंट है। तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम कहां पर हुआ था? खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम कहां पर हुआ था? तो आपको याद रखना है ये हमारा बेंगलोर में हुआ था। और इसमें हमारा जो नंबर एक की यूनिवर्सिटी थी वो जैन यूनिवर्सिटी, जैन यूनिवर्सिटी नंबर एक पर आई थी। अगर मैं यहां पर बोलूंगा खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहां पर हुआ था, तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो है वो हमारा हरियाणा में हुआ था और हरियाणा ही यहां पर टॉप मारा था। हरियाणा यहां पर क्या कर रहा था बेटा? हरियाणा ने यहां पे टॉप मारा था। दोस्तों उसके बाद से हमारे देश में एक और गेम हुआ जिसको हम लोग बोलते हैं छत्तीसवां नेशनल गेम, 36 नेशनल गेम्स। ये दोस्तों कहां पर हुआ? तो 36 जो नेशनल गेम्स है ये आपको यहां पर देखना है, ये हमारा हुआ था, जितने लोग बोले हैं सर गांधीनगर में, तो गांधीनगर में ये हमारा हुआ था, मतलब गुजरात में इसकी, गुजरात आप यहां पर लिखेंगे पूरे गुजरात में हुआ था। तो गांधीनगर में इसका शुरुआत हुई और यहां पर सर्विसेज ने धमाकेदार तरीके से ठोका था। अगर हम यहां पर बात करते हैं कि हमारे यहां पर आ, खेलो इंडिया मास्टर गेम्स कहां हुए होते हैं, मतलब ये हमारे उम्रदार लोगों के लिए होते हैं। तो खेलो इंडिया मास्टर गेम्स अगर पूछा गया ये कहां पर होगा, तो खेलो इंडिया मास्टर्स गेम्स ये हमको देखने को मिलेंगे दिल्ली में, दिल्ली में आपको ये देखने को मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, समझ में आया कि नहीं? अच्छा अगर मैं तुमसे पूछूं कि इस साल का जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम है ये कहां पर होगा, हमारा जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम है सभी को बताना है कि इस बार कहां पे होने वाला है। इस बार का अगर पूछा गया <clears throat> सभी लोगों को यहां पर बताना है।
तो यहां पर जनता बोल रही है सर ये इस बार उत्तर प्रदेश में होने हैं, है ना। <laughs> तो उत्तर प्रदेश में इस बार खेलो इंडिया गेम्स का आयोजन किया जाएगा। तो यूपी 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 जितने लोग बोल रहे हैं उनको यहां पर नंबर मिल जाएगा। छत्तीसवां हमारा जो नेशनल गेम्स है सात सालों के बाद कहां पर होगा? तो ये होगा हमारे गोवा में, गोवा में इसका आयोजन होगा, ठीक है। तो याद रखना हमारा जो सैंतीसवां गेम है वो गोवा में होगा। जूलिया रिचर्ड जिनका निधन हो गया, अमेरिकन फैक्ट्री के लिए इनको ऑस्कर प्राइज कब मिला था? ये देखिए करंट से स्टैटिक, हमारे जो अमेरिकन फैक्ट्री है उसके लिए इनको ऑस्कर कब दिया गया था, जल्दी से सभी लोगों को बताना है। <laughs> तो सारे लोग यहां पर बोले हाँ अहमदाबाद में शुरुआत हुई थी, अहमदाबाद और गांधीनगर बिल्कुल लगे हुए, तो अहमदाबाद गुजरात में इसीलिए मैंने लिख दिया था। तो यहां पे अगर देखेंगे तो 2020 में अमेरिकन फैक्ट्री के लिए इनको ऑस्कर प्राइज मिला था। ये देखिए ये हमारे जूलिया रिचर्ड है जिनकी छिहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हो गया। इनको 2020 में अमेरिकन फैक्ट्री के लिए ऑस्कर मिला था। इनको हमारे यहां पर अगर देखा जाए तो फिल्म मेकर के तौर पर, ये फिल्म मेकर के तौर पर काम करती हैं। 28 साल से ये फिल्म मेकिंग का काम कर रही हैं। इनको यहां पर ऑस्कर में दो बार नामांकन हुआ और एक बार इन्होंने ऑस्कर जीता है। तो 1984 और 2010 दो बार इनको नॉमिनेशन हुआ, लेकिन फाइनली इनको फतेह मिली अमेरिकन फैक्ट्री में, जब इनको 2020 में बेस्ट फिल्म मेकर का अवार्ड मिला और ये हमारे लिए एक इतिहास रच दी। लेकिन हमारे दो सालों के बाद 2022 में आज इनके स्वर्गवास की खबर हम लोग यहां पर पढ़ रहे हैं। तो यहां पर हमारे documentation film maker Julia Richard, जिनको ऑस्कर विजेता 2020 में अमेरिकन फैक्ट्री के लिए, आज हमारे बीच नहीं है। दोस्तों यहां पर हमें इनके बारे में याद रखना है, ये कौन है Julia Richard, American film factory की फिल्म मेकर और ऑस्कर विजेता 2020 में है, याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। दोस्तों अभी हाल में ही कई सारे लोग हमको छोड़ करके गए, जैसे कि झरना दास, इनको हमने देखा, ये उड़िया फिल्म एक्ट्रेस हैं। द्रौपदी मुर्मू जी ने इनके जाने पर भावभीनी श्रद्धांजलि दी थी। चाइनीज प्रेसिडेंट जियांग जेमिन, इनका भी यहां पर इंतकाल हमने छियानवे वर्ष की उम्र में देखा। यहां पे कुंबल कुंबले सुंदर राव, यहां पर अगर आप देखेंगे तो ये यक्षगान के बहुत शानदार डांसर थे। कर्नाटक में जो यक्षगान होता है वहां के डांसर, इनका भी 30 नवंबर को हमारे बीच में नहीं रहे। यही नहीं, टोयोटा के हमारे संस्थापक और वाइस प्रेसिडेंट के तौर पर काम करने वाले विक्रम एस किर्लोस्कर जी का भी निधन हो गया। टाटा के हमारे को फाउंडर के तौर पे भी इनको हम लोग जानते हैं, टोयोटा के, सॉरी। अगला अगर देखेंगे तो उड़िया के लिटरेचर, यहाँ पे अप्सरा बेनुरिया, इनका भी यहाँ पर निधन हो गया। ये लिटरेचर के शानदार हमारे शानदार लेखक थे जो हमारे बीच में अभी नहीं रहे, ठीक है। तो ये सारे के सारे हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और आप इन सबको देखिएगा। <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने है। यहां पर उदित एक यहां पर एक न्यूज दे रहे हैं, मैं आप उन लोगों के सामने शेयर करना चाहूंगा। सर पाक और इंग्लैंड के मैच में 1778 रन बने हैं जो कि थर्ड हाईएस्ट हैं। अभी तक किसी भी क्रिकेट में इतने रन नहीं बने हैं किसी भी टेस्ट मैच में। लेकिन अगला क्रिकेट की हम लोग बात कर रहे थे तो अगला क्वेश्चन भी क्रिकेट से। विजय हजारे ट्रॉफी को क्रिकेट से संबंधित इस ट्रॉफी को किसने अपने नाम कर लिया? सौराष्ट्र है, महाराष्ट्र है, यूपी है या केरल है? क्रिकेट हमारे देश में रिलीजन की तरह जाना जाता है और जब क्वेश्चन इससे पूछते हैं तो घुमा देते हैं। विजय हजारे ट्रॉफी में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट किसको मिला? विजय हजारे ट्रॉफी में किसने जो है लगातार पांच शतक लगाए? तो ऐसे क्वेश्चन जो कि सिर्फ वही करेगा जो रेगुलर पंकज सर की क्लास में आता है, क्योंकि मैं अभी तुमको यहां पर सौराष्ट्र ने यहां पर जीत तो लिया है महाराष्ट्र को हरा करके, जयदेव उनदकट ने ट्रॉफी तो उठा ली है, ये जयदेव उनदकट है, जय शाह के साथ जो है जय शाह ने इनको ट्रॉफी तो दे दी है सौराष्ट्र के, लेकिन ये काम की बातें जरूर देखिएगा। सबसे पहले काम की बात, हमारे यहां पर पांच विकेट से महाराष्ट्र को हराया, सभी को याद करना है। इसके पहले 2020 में सौराष्ट्र ने अपनी रणजी ट्रॉफी को भी उठाया था, है ना, 2020 में रणजी ट्रॉफी को भी उठाया था। फाइनल के man of the match, final जो हमारा हुआ था महाराष्ट्र और किसके, सौराष्ट्र के बीच में, सेल्डन जैक्सन जो है, सेल्डन जैक्सन ये सौराष्ट्र के खिलाड़ी हैं जिनको यहां पर man of the match final match में दिया गया। और प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट देखेगा सभी लोग, player of the tournament Ruturaj Gaikwad, Chennai Super King में ये ओपनिंग करते हैं। तो ऋतुराज गायकवाड़ जो है ये यहां पर प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट है। विजय हजारे ट्रॉफी को हम रणजी ट्रॉफी ऑफ वनडे भी बोलते हैं। रणजी ट्रॉफी जो है वो टेस्ट की होती है, सबसे बड़ा टूर्नामेंट होता है, बहुत बड़ा नाम होता है, लेकिन विजय हजारे ट्रॉफी को हम लोग वनडे ट्रॉफी ऑफ वो हम लोग <laughs> क्रिकेट बोलते हैं, रणजी ट्रॉफी ऑफ क्रिकेट बोलते हैं वनडे में। ठीक है दोस्तों, हमारे क्रिकेट में बहुत सारे इस बार टूर्नामेंट हुए, सब समाप्त हो चुके हैं लगभग। सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप किसने जीता है? अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप, कोई भी ऐसा नहीं होना चाहिए जिसका जवाब गलत हो। <laughs> सभी लोगों ने यहां पर जवाब देना शुरू कर दिया है। ये सर हमारे, मैं सारा लिख देता हूं फिर तुम लोगों को बताऊंगा। ठीक है, दूसरे नंबर पे हमारे कौन आता है? दूसरे नंबर पे आता है हमारे यहाँ पर जो महिलाओं का वर्ल्ड कप हुआ था, वर्ल्ड कप हमारे जो <laughs> महिलाओं का हुआ, वर्ल्ड कप किसका? फीमेल वर्ल्ड कप न्यूजीलैंड में हुआ था, ये किसने जीता है? खुल करके जवाब देना सभी को। आईपीएल के विनर का नाम क्या है? आईपीएल के विनर का नाम क्या है? आईपीएल हुआ उसके बाद, उसके बाद से हमारी जो टीम है वो एशिया कप में गई। एशिया कप जो है वो हमारे मेल का किसने जीता और फीमेल का, मेल यहां पर लिख देता हूं फीमेल। अब हमारे यहां पर जो कैसे टूर्नामेंट हुए, घरेलू टूर्नामेंट हुए, सबसे पहले रणजी इस बार का <laughs> रणजी टूर्नामेंट जो है ये किसने जीता है? रणजी टूर्नामेंट जो है ये किसने जीता है? रणजी टूर्नामेंट। <laughs> ठीक है, दिलीप ट्रॉफी को किसने अपने नाम किया? दिलीप ट्रॉफी जो है वो किसने जीती हुई है? आपको बताना है कि ईरानी ट्रॉफी को किसने जीता है, ईरानी ट्रॉफी को किसने अपने नाम किया हुआ है। यही नहीं दोस्तों, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी <laughs> सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जो है ये किसने अपने नाम किए? क्रिकेट से संबंधित सारी ट्रॉफी लिख दे रहा हूं। अगर आपसे पूछा गया विजय हजारे ट्रॉफी किसने जीती है, जो कि अभी आपके अंतिम यहां पर दिखाई दे रही है, तो दोस्तों इन सभी के विनर का नाम मैं आपके सामने डिस्कस कर रहा हूं, आप लोग यहां पे बता भी दिए होंगे। तो सबसे पहले हमारे जो ये अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप है, ये इंडिया ने अपने नाम शानदार तरीके से कर लिया, ये इंडिया ने जीता है। क्रिकेट वर्ल्ड कप फीमेल का ये ऑस्ट्रेलिया ने जीता है, न्यूजीलैंड में आयोजित हुआ था। आईपीएल सभी को पता होगा, ये हमारे गुजरात टाइटंस ने, गुजरात टाइटंस ने इसको जीता हुआ है शानदार तरीके से। एशिया कप की बात करता हूं तो मेल वर्जन वाला जो है वो श्रीलंका ने जीता हुआ है, श्रीलंका ने जीता हुआ है। और फीमेल वर्जन का वापस से इंडिया ने ठोक मारा है इस बार। रणजी ट्रॉफी एमपी ने, मध्य प्रदेश ने, एमपी ने 2022 की रणजी ट्रॉफी को अपने नाम कर लिया है। दिलीप ट्रॉफी की बात करते हैं तो ये वेस्ट जोन ने, है ना, पश्चिमी क्षेत्र ने, है ना, अजिंक्य रहाणे की कप्तानी में इसको अपने नाम कर लिया। रेस्ट ईरानी ईरानी ट्रॉफी की बात करेंगे तो रेस्ट ऑफ इंडिया ने, रेस्ट ऑफ इंडिया ने इस ट्रॉफी को अपने नाम किया है, याद रखिएगा। अब अगर हम बात करते हैं सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, इसको मुंबई ने जीता है बाबू, <coughs> मुंबई ने इसको अपने नाम कर लिया है। और अगर हम विजय हजारे ट्रॉफी की बात करते हैं तो इसको अपने नाम करने वाली टीम सौराष्ट्र है। अरे भैया ये सारी याद करके जानी है, इसके ऊपर जितने भी हमारे पॉइंट बनते हैं सब याद करके जाने। एक टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप पुरुषों का बचा हुआ है, इसको जीता हुआ है इंग्लैंड ने। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप किसने जीता है? <laughs> इंग्लैंड ने अपने नाम कर लिया है। ये कहां पर हुआ था? ऑस्ट्रेलिया में हुआ था। जितने लोगों को ये याद हो गया है, लाइक वाला बटन प्रेस करने में थोड़े लोग आलसी हो चुके हैं, लाइक वाला बटन नहीं प्रेस कर रहे। जितने लोगों को याद हो गया है और आपको इनके बारे में पढ़ना है, मैं जैसे ये डिटेल में पढ़ाता हूं ना, लेकिन अब रोज तो पढ़ा नहीं पाऊंगा डिटेल में कि आज ईरानी ट्रॉफी का पढ़ा है, इसको आपको लिखना है और याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन हमारे सामने है। बैली गिलफोर्ड पुरस्कार से सम्मानित अभिव्यक्ति का नाम आपको यहां पे टिक करना है। 20 बच्चे अगर हो जाएंगे तो आज हम लोग 650 का आंकड़ा जो है वो पार कर जाएंगे। वन क्रिसमस विश है, द वुल्फ ब्लाइडर है, द जेब्रा गेट एस्केप है, super infinity the transformation of Don है। किसको दिया गया भैया? तो यहां पर नाम तो हमने बताया था यार, कैथलीन करके था, लेकिन किसके लिए दिया गया है? तो super infinite the transformation of John Donne. तो जॉन डॉन के लिए ये हमारे बैली गिलफोर्ड प्राइज से सम्मानित की गई अभिव्यक्ति है। ब्रिटिश लेखिका है, मतलब ये लिखने वाली हैं, देखो लेखक हैं, है ना। इनका नाम सुपर इनफाइनाइट जॉन डेन, ये कैथलीन रेडल के द्वारा लिखी गई किताब है और इसके लिए इनको शानदार प्राइज मिला हुआ है बैली गिलफोर्ड पुरस्कार। बैली बिलकर पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया है। एक बार ताली बजा देंगे। <clears throat> ठीक है, तो ये देखिए अभी ये दिख रहा है कि नहीं तुम लोगों को? ये दिख रहा है, थोड़ा सा छोटा हो गया यार ये। तो देखिए फॉर फॉर्मिंग मेटल, ये पवन सी लाल के द्वारा लिखी गई किताब है, है ना। ये नुपेंद्र राव एंड पेनार स्टोरी है। बियॉन्ड द मिस्ट्री वेल, ये आराधना जौहरी की किताब है। मैकमोहन लाइन जे जे सिंह की किताब है। क्रंच टाइम श्रीराम चौलिया जी की किताब है। अनफिल्ड बैरल्स ऋचा शर्मा जी की किताब है। ऑन बोर्ड्स रत्नाकर शेट्टी जी की किताब है। द मिलेनियम योगी दीपम चटर्जी की किताब है। उड़ान एक मजदूर बच्चे की एमडी माने की किताब है। अरे भाई क्लियर है कि नहीं? हाँ थोड़ा सा यार ये वो हो गया है <laughs> मैंने हिंदी इंग्लिश दोनों के चक्कर में ये थोड़ा सा छोटा हो गया, इसके लिए मैं आप लोगों से माफी मांगना चाहूंगा। ठीक है, चलिए अभी आपको बताना है कि हमारे इंडिया की तरफ से इंटरनेशनल बुकर प्राइज जो कि मार्च में पिछले साल का दिया गया था वो किसने जीता है। जरा देखिए कितने लोग बताने वाले। हमारे मार्च में सब हिंदी में ट्रांसलेट जो किताब थी उसको किसने जीता हुआ है। तो देखिए अगर मैं बात करूंगा हमारे 2021 में जो बुकर प्राइज थी वो थी टॉम ऑफ सैंड। याद रखिएगा टॉम ऑफ सैंड के रूप में हमारी वो जानी जाती है। लेकिन अभी सितंबर में 2022 का जो बुकर प्राइज है ये दिया गया हमारे सेवन माली ऑफ नहीं सेवन मून ऑफ माली, ये लिखा है सहान करुणा तिलक ने। ये श्रीलंका के राइटर है, श्रीलंका के राइटर सहान <coughs> सहान सेहान करुणा तिलक, ये इस किताब को लिख करके शानदार तरीके से जो है वो छा गए हैं। और अगर आप यहां पर देखेंगे इसको गीतांजलि श्री ने इस किताब को लिखा था, ये याद रखना है। दोनों प्रश्न इंपॉर्टेंट है। ये बुकर प्राइज की सर बात कर रहा है, याद रखिएगा इस बार का बुकर प्राइज एग्जाम में अभी तक पूछा नहीं गया है, लेकिन पूछा जाएगा, ये पूछा जाएगा। अरे बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? हैं? सेहान करुणा तिलक और हमारे कौन, गीतांजलि श्री जी को यह अवार्ड दिया गया है। कर लोग एग्जाम में आएगा, चार पांच बच्चे जो हैं वो बोले सर हम नहीं कर पाएंगे। आने वाला यार सेहान करुणा तिलक ने सेवन माली ऑफ हमारे किताब के लिए और टॉम ऑफ सैंड के लिए, कर लोगे कि नहीं कर पाओगे? भैया आज 6 दिसंबर है, सीएचएसएल का नोटिफिकेशन आने वाला है और इस तरीके से तुम लोगों का जो बिहेवियर है, है ना, वो मुझे थोड़ा सा ठीक नहीं लग रहा है। आज सीएसएल सीएचएसएल का जो है वो नोटिफिकेशन आने वाला है। चलो अगला क्वेश्चन बनाओ सभी लोग। अगला क्वेश्चन फिर से किताब का है। यहां पर कमला देवी चट्टोपाध्याय पुस्तक पुरस्कार से सम्मानित चिपको मूवमेंट, ये किताब का नाम है चिपको मूवमेंट, इस किताब को किसने लिखा है? शेखर पाठक, रत्नाकर शेट्टी, दीपम चटर्जी या नवदीप गिल। जब हमारी सबसे प्रिय चीज हमारे दांव पर लगी हो तो हमें अपने जान की भी नहीं पड़ी होती है। ये चिपको मूवमेंट हमको यही बता रहा था। 1974 में सुंदरलाल बहुगुणा के <laughs> संरक्षण में इस मूवमेंट की शुरुआत हुई। देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए यहां पर ग्रामीण औरतें पेड़ों को, अपने पर्यावरण को इतना प्यार करती थी कि जब यहां पे गवर्नमेंट आई पेड़ों को काटने तो कहा पहले हमको काटो फिर हमारे पेड़ों को छूना।
ये सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में यह आंदोलन हुआ और इस आंदोलन को पूरे वर्ल्ड में फेमस मिला। और इसके ऊपर जब शेखर पाठक जी ने किताब लिखी तो उसको कमला देवी चट्टोपाध्याय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसमें उनको सिर्फ 15 लाख रुपए नगद मिले हैं। 15 लाख अगर देखा जाए तो उतना बड़ा अमाउंट नहीं है जितने करोड़ों रुपए में प्लेयर बिक जाते हैं आईपीएल में, 15 करोड़ 16 करोड़ में। लेकिन ये किताब लोगों के दिल को चीर करके एक ऐसी जगह बना करके रखती है जहां से हम ये बोल सकते हैं कि हमें अपने देश के लिए, अपने एनवायरनमेंट के लिए कुछ भी करने का जो जज्बा है वो यहां पर दिखाई देता है। तो कमला देवी जो पुस्तक है, पुरस्कार 2018 में स्थापित किया गया था। ये स्टैटिक पॉइंट आपको याद रखना है, कब से दिया जा रहा है, ये 2018 से दिया जा रहा है। 15 लाख रुपए दिए जाते हैं। इस बार किसको दिया गया है? The Chipko movement, the people movements जिसको बोलते हैं, लिखी है शेखर पाठक ने। चिपको मूवमेंट दोस्तों कब हुआ था? तो चिपको मूवमेंट 1974 में हुआ था। और आपको यह भी याद रखना है यह किसके नेतृत्व में हुआ? सुंदरलाल बहुगुणा, सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में, बहुगुणा के नेतृत्व में यह हमारा आंदोलन हुआ था। Are you getting my point? सभी को बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? <coughs> कर लोगे एग्जाम में आएगा तो। अगला क्वेश्चन में आते हैं। गीता जयंती वह दिन था जब श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता ज्ञान समझाया था। यह पवित्र ग्रंथ गीता की कौन सी वर्षगांठ मना रहा है? पंद्रह, पांच हजार सत्तावन, पांच हजार अट्ठावन, पांच हजार साठ या पांच हजार उनसठ। दोस्तों मैं एक गारंटी ले रहा हूं कि क्लासेस करते रहो, दो क्लासेस 6 बजे और 8 बजे। अगर तुम्हारे जीए में 5 नंबर आते हैं, 5 क्वेश्चन होते थे तो 15 होने लगेंगे, 15 होते थे तो 20 होने लगेंगे, 20 होते थे तो 25 होने लगेंगे। लेकिन मेहनत तुमको करना है, सुबेरे लाइव आके पढ़ना है, ये नहीं कि रिकॉर्डेड देख रहे हैं। बहुत जरूरी हो रहा है रिकॉर्डेड तब देखो, बहुत जरूरी काम है, बिल्कुल अनअवॉइडेबल है। <laughs> जब मैं फीवर में आकर के 104 डिग्री बुखार था परसों के दिन, मुझे डॉक्टर ने बोला प्लेटलेट टेस्ट कराइए, मैंने कहा नहीं, खड़ा रहूंगा जब तक है जान, जब तक है जान। तब भी मैंने क्लास ली तो, तो क्या तुम नहीं ले सकते हो? बोलोगे सर आपको तो पैसा मिलता है, तुम्हारी इज्जत दांव पे लगी हुई है। जब इज्जत दांव पे लगी हो ना तो डबल रफ्तार में भागने का भाई, इससे ज्यादा और क्या बोले। तो यहां पर गीता के हमारे 5159 साल हो चुके हैं जब भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को बताया था गीता का ज्ञान। तो कितना पुराना गीता का ज्ञान है ये। हमेशा कब होता है दोस्तों? तो ये एकादशी तिथि को शुक्ल पक्ष की माघ मास, जो माघ मास होता है उसके शुक्ला पक्ष की एकादशी को हमारा गीता जयंती सेलिब्रेट होता है, जो कि इस बार 3 दिसंबर को पड़ा था। हमारा जो गीता का, जो हमारे महाभारत का युद्ध है वो 18 दिनों तक, 18 दिनों तक कुरुक्षेत्र के मैदान में चला था, ठीक है ना, 18 दिनों तक कुरुक्षेत्र के मैदान में चला था। यहां पर गीता जी ने गीता का ज्ञान श्री कृष्ण भगवान ने दिया था। और शायद अगर तुमको यह बात समझ में आ गई कि यार ये टाइम है मेहनत करने का, ये टाइम है सब कुछ छोड़ करके मुंडन, हमारे कल बुआ जी ने हमको फोन किया कि बुआ जी ने फोन किया कि भैया हमारे लड़के की शादी है <clears throat> 26 तारीख को आना है। तो मैंने कहा इस साल ना मैं किसी शादी में जाऊंगा, ना किसी मुंडन में जाऊंगा, ना किसी बर्थडे में जाऊंगा, जब तक मैं इन लड़कों को उनकी नाव पार नहीं करा दूंगा तब तक लगातार मेहनत करूंगा, जब तक जान है तब तक लगा रहूंगा, बीमार हूं, कोई भी कंडीशन आ जाए मेहनत करूंगा लगातार। लेकिन अब आपके ऊपर है कि आप इसको कितने सीरियसली ले रहे हैं, क्या आप इसको सिर्फ मजाक में ले रहे हैं, है ना। लेकिन आपको लग करके मेहनत करनी है, आपको सोचना है कि एक ऐसा बंदा जो है लगातार मेहनत कर रहा है। आप देखिए एक भी दिन छुट्टी नहीं, not a single day छुट्टी। भाई इतनी मेहनत कर रहा हूं आपके साथ, तुमको करनी पड़ेगी मेहनत। सुबेरे माइनस तीन डिग्री का टेम्परेचर रहता है, कुत्ते भी जो है ना अपने बिल में घुसे रहते हैं जब मैं घर से बाहर निकलता हूं, हमारा कि नहीं। और समझो आपके लिए मेहनत की जा रही, तो आपको जुड़ना है सुबह छह बजे और आठ बजे। अगला क्वेश्चन यहां पर क्रिकेट, आज हमारे तीसरा क्वेश्चन क्रिकेट से है। क्रिकेट प्रेमी लोगों, आज Current Affairs में तीन क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहे हैं। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, ओडीआई क्रिकेट में भारत के छठे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले और अजरुद्दीन को पीछे छोड़ने वाले खिलाड़ी कौन है? शिखर धवन है, रोहित शर्मा है, विराट कोहली है या श्रेयस अय्यर है? <laughs> तो यहां पर जनता बोल रही है सर सही उत्तर होना चाहिए अजरुद्दीन ने का रिकॉर्ड जिसने तोड़ा है नौ हजार चौरासी रन पे अभी not out है, मतलब अभी और रन बनाएंगे। नौ हजार चौरासी रन पे जिन्होंने अजरुद्दीन का रिकॉर्ड तोड़ा है वह शर्मा जी के बेटे रोहित शर्मा के ऊपर टिक करेंगे। तो रोहित शर्मा जितने लोग बोले जवाब सही है। तो भारतीय क्रिकेट के रोहित शर्मा ने वनडे क्रिकेट में भारत के छठे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले पूर्व बल्लेबाज अजरुद्दीन को पीछे छोड़ दिया। ढाका में बांग्लादेश के खिलाफ उन्होंने ये रन बनाए थे, कुछ 27 रन पे आउट हो गए थे, लेकिन ये खिताब इन्होंने हासिल कर दिया। भारत की तरफ से सबसे ज्यादा रन तेंदुलकर के हैं, फिर कोहली के हैं, सौरभ के हैं, राहुल के हैं और फिर हमारे माही के हैं। तो ये हमारे टॉप रन गेटर हैं। अब इस लिस्ट में हमारे छठे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले रोहित शर्मा है, नौ हजार चौरासी रन के साथ अभी वो not out है। हो सकता है कि कल और रन बना दे तो वो दस हजार का आंकड़ा टच कर ले। चलिए, Azharuddin is also very good player. यहां पे अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड सॉइल डे का इस बार का थीम क्या है? मेरे को पढ़ना नहीं है, तुम लोग देख के बताओ। वर्ल्ड सॉइल डे का जो है वो थीम क्या है? <coughs> यहां पे जनता बोल रही है सर वर्ल्ड सॉइल डे का जो थीम है वह soil where food begins. Soil where food begins, इस थीम के साथ हमारा जो वर्ल्ड सॉइल डे है इसका आप सेलिब्रेशन देख सकते हैं। पांच दिसंबर को वर्ल्ड सॉइल डे हमारा सेलिब्रेट होता है, पांच दिसंबर को होता है। यहाँ पे थीम क्या है? सॉइल वेयर फूड बिगिंस। इस बार हमारे इस थीम के साथ हमारे जो मृदा दिवस है आप देख सकते हैं ये 2014 से सेलिब्रेट किया जा रहा है। दिसंबर 2013 में डिसाइड किया गया था और 5 दिसंबर 2014 से इसका सेलिब्रेशन हो रहा है। मतलब योगा डे के साथ साथ इसका सेलिब्रेशन आप देख सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, आपको बताना है कि 4 दिसंबर को एशियाई जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप में पदक जीतने वाले भारतीय अंडर 17 शटलर कौन बनी? सिमरनप्रीत कौर है, उन्नति हुड्डा है, ज्योति याराजी है या सिफ्ट कौर समारा है? सारे लोगों को यहां पे जवाब देना है क्या होना चाहिए।
तो यहाँ पे जनता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए उन्नति हुड्डा। उन्नति हुड्डा यहाँ पर जवाब दे रही है, वो बिल्कुल सही है। तो देखिए अब ये नई पीवी सिंधु है, तो भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी उन्नति हुड्डा ने 4 सितंबर को एशियन जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप में पदक जिला करके भारतीय अंडर 17 शटलर बन चुकी हैं। इन्होंने थाईलैंड की सरुनरक विदिसतन को हरा करके ये सिल्वर मेडल हासिल किया है। ठीक है, तो थाईलैंड के नोंथाबुरी में आयोजित यह टूर्नामेंट था, शानदार तरीके से यहां पर यह टूर्नामेंट का आयोजन हुआ। ठीक है, सभी को याद होगा कि इस बार का बैडमिंटन के हमारा टूर्नामेंट होते हैं थॉमस कप। थॉमस कप किसने जीता भाई साहब? <laughs> आपको बताना कि उबेर कप ये महिलाओं का होता है, बैडमिंटन टूर्नामेंट है। आपको बताना कि कॉमनवेल्थ में यार गोल्ड मेडल महिलाओं का किसने जीता है? अरे कॉमनवेल्थ में हमारे पुरुषों का, ये फीमेल है, और कॉमनवेल्थ में जो फीमेल के बाद मेल का भी जो टूर्नामेंट है वो किसने जीता भाई? ये कौन खिलाड़ी है जो तहलका मचा रहा है? तो भैया देखिए थॉमस कप और उबेर कप ये दोनों बैंकॉक थाईलैंड में आयोजित किए गए, थाईलैंड में आयोजित किए गए और इसको जीता पहली बार इतिहास में, इतिहास रच दिया इंडिया ने, इंडिया ने जीत लिया। उबेर कप अगर देखेंगे तो इस टूर्नामेंट को साउथ कोरिया ने जीता। भैया कॉमनवेल्थ हो चाहे ओलंपिक हो, चाहे हमारा एशियन गेम्स हो या हमारा नेशनल गेम्स हो, एक ही नाम है, एक ही सितारा है, नाम है पीवी सिंधु। पीवी सिंधु <coughs> सही जवाब हो जाएगा। और अगर मेन की बात करते हैं तो आजकल लक्ष्य जो है वो सेन बन करके चमक रहा है, तो लक्ष्य ने अपना जो है वो हासिल कर लिया लक्ष्य, तो लक्ष्य सेन इज राइट आंसर, सही जवाब हो जाएगा। सही है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने अपनी उपाधियों को समझने के लिए नौसेना दिवस कब सेलिब्रेट किया? 2 दिसंबर, 3 दिसंबर, 4 दिसंबर, 5 दिसंबर। क्या होना चाहिए दोस्तों सही जवाब? देखो चिराग आज नहीं दिखाई दे रहा है, चिराग तले अंधेरा है, क्यों? क्योंकि भैया ठंड आ गई है, रजाई में घुस के सोना है आराम से, जो सोता है वो बहुत कुछ खोता है। सुबह छह बजे उठिए, मैं बोला हूं छह बजे उठिए ठंड के दिनों में, रजाई में बैठे बैठे आराम से Current Affairs बनाइए, इतने स्टैटिक पॉइंट तुमको यहाँ पे बता देते हैं। और फिर आठ बजे वाली क्लास आज बहुत शानदार क्लास है, आठ बजे वाली है ना, बताएंगे अभी। तो यहाँ पे चार दिसंबर को हमारे नौसेना दिवस मनाया जाता है। उन्नीस सौ इकहत्तर में पाकिस्तान के खिलाफ किया गया ऑपरेशन ट्राइडेंट, कराची को हमने अपने कब्जे में ले लिया था, समझ रहे हो कि नहीं? हमने पीएनएस जो हमारे पाकिस्तान नेवी से वेसल है खैबर को डुबो दिया था, है ना, है ना। कई सारे जो पाकिस्तानी नौसेना के लोग थे उनको बता दिया था कि बेटा पापा पापा होते हैं और बेटा बेटा होता है। यार हमें लगता है कि पाकिस्तान के खिलाफ हम इतना बोलते हैं, कोई हमें पाकिस्तान के, के लिए पहुंचा ना दे, भाई पाकिस्तान तुमको लपेट रहा है ये। तो यहाँ पे भारतीय नौसेना के जनक के तौर पर छत्रपति शिवाजी को जानते हैं। भाई छत्रपति शिवाजी की धरती से बोल रहा हूं इसलिए कलेजे में दम है, महाराष्ट्र से बोल रहा हूं, समझ रहे हो कि नहीं?
नई दिल्ली, देखो बता भी दिया कहां से बोल रहा हूं, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, याद रखिएगा, यहां पर हमारे काफी इंपॉर्टेंट है। अब ये जो हमारा गाजी डूबा था अंजलि, वो था हमारा ऑपरेशन पाइथन। पाकिस्तान ने माफी मांग ली, ए भैया पापा माफ कर दो, इंडिया नेवी वापस आने लगी, तो गाजी को भेजा, हमारे गाजी को भेजा, विक्रांत के पीछे हुए, तो गाजी को भी डुबाया हमने। तो याद रखना जो ट्राइडेंट है वो हमारे ऑपरेशन में खैबर को डुबोया था, ठीक है अंजलि, कोई बात नहीं, कभी डिटेल में बात करेंगे। यहां पर मिलेट्स स्मार्ट जो हमारा कॉन्क्लेव हुआ, मिलेट्स मतलब बाजरा दिवस आने वाला है, और ये जो कॉन्क्लेव है ये नई दिल्ली में हुआ। मुख्य अतिथि के तौर पर किसको चुना गया है? मुख्य अतिथि के तौर पर किसको चुना गया है? <coughs> तो यहां पर जनता बोलेंगे सर सही जवाब होना चाहिए पीयूष गोयल। पीयूष गोयल यहां पर आप देखेंगे मिलेट स्मार्ट हमारे जो कॉन्क्लेव है उस नई दिल्ली में जो आयोजित हुआ उसके मुख्य अतिथि के तौर पर चुने गए हैं। बाजरा दिवस 2023 में शुरू किया जाएगा। पीयूष गोयल जी हमारे राज्यसभा के मेंबर हैं, महाराष्ट्र से चुन करके जाते हैं। यह हमारे consumer and food distribution minister के तौर पर इनका नाम आप देख सकते हैं। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री, कॉमर्शियल एंड इंडस्ट्रियल मिनिस्ट्री के तौर पर आप इसको देख सकते हैं। अबू धाबी स्पेस डिबेट में हमारे किस मंत्री को भारतीय प्रतिनिधिमंडल का अध्यक्ष चुना गया? पीयूष जी हैं, जितेंद्र सिंह है, धर्मेंद्र प्रधान है या राजनाथ सिंह है? जल्दी से जवाब देना क्या होना चाहिए। तो सारे स्टूडेंट यहां पर बोले हैं सर सही जवाब होना चाहिए जितेंद्र सिंह। यहां पर जितेंद्र सिंह साइंस मिनिस्टर है, जिनको अबू धाबी में हो रही ये जो स्पेस डिबेट है यहां पर देख सकते हैं। तो अरब देश और दुनिया का छठा देश है जो मंगल ग्रह पर अपनी अपने ग्रह को भेजने वाला बनने वाला है, मतलब मिशन मार्स जैसे हमने किया था, यूएई भी जुलाई 2020 में अपना एक मिशन कर चुका है और स्पेस डिबेट में उसने इंडिया के जो टॉप के कंट्रीज हैं उनको यहां पर बुलाया, ठीक है ना, याद रखिएगा इंडिया की तरफ से जितेंद्र सिंह यहां पर गए। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, यहां पर वंदे भारत का छठा वर्जन गुजरात में, साउथ में है ना, बनारस में तो चली रही थी, बनारस से दिल्ली पहली थी, तो छठी वंदे भारत एक्सप्रेस कहां पर चली है? नागपुर, जयपुर, इंदौर या मथुरा? ट्रेन अटीन के लिए के नाम से जाने जाने वाली ये ट्रेन का जो डिब्बे है ये इंटीग्रल कोच फैक्ट्री में बनाए जाते हैं और ये अब हम सिर्फ इंडिया में नहीं विदेशों में भी इसको हम क्या कर रहे हैं, हम लोग इसको भेज रहे हैं। तो नागपुर से छत्तीसगढ़ के बीच में चलने वाली बिलासपुर छत्तीसगढ़, तो बिलासपुर से नागपुर के बीच में ये ट्रेन सप्ताह में छह दिन चलेगी और मात्र साढ़े पांच घंटे में आप ये दूरी को तय करिए, साढ़े पांच घंटे में ये आपको दूरी तय करेगी। तो इंडियन रेलवे का एक नया रिफॉर्म है। ये देखो मोदी जी खड़े हैं, ऐसा लग रहा है ट्रेन चला देंगे सीधे, बगल में हरदीप सिंह पुरी भी खड़े हैं। तो ये इस ट्रेन का अनावरण मोदी जी ने नागपुर से किया है, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की धरती से किया है। चलिए अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ शिंदे जी ने एक नया विभाग स्थापित करने की घोषणा की, वेलफेयर ऑफ वर्किंग वुमेन। यहां पर for the welfare of beedi worker, welfare of different डिफरेंटली एनेबल्ड पर्सन या इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर सारे स्टूडेंट यहां पर जवाब दे रहे हैं सर सही उत्तर होना चाहिए हमारा क्या? हाँ बिल्कुल, विकलांग व्यक्तियों के लिए एक नया विभाग खोला जा रहा है। दोस्तों विकलांग दिवस हर साल 3 दिसंबर को होता है और इस 3 दिसंबर में विकलांग व्यक्तियों के, दिव्यांग व्यक्तियों के लिए, विकलांग तो नहीं बोलूंगा, दिव्यांग व्यक्तियों के लिए 1143 करोड़ की अपनी पूंजी देने वाला महाराष्ट्र पहला राज्य बन गया है जहां पर यह डिपार्टमेंट खोला जा रहा है। तो एकनाथ शिंदे, महाराष्ट्र देखेंगे कुछ इस तरीके से है, मुंबई यहाँ की कैपिटल है, एकनाथ शिंदे सीएम है और भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के क्या है, यहाँ के गवर्नर साहब हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में जल्दी हमारा पहला डार्क नाइट स्काई रिजर्व कहां पे बनेगा? शिमला, लद्दाख, देहरादून या नई दिल्ली? तो सारे स्टूडेंट यहां पर बोले <coughs> क्यों आती है? क्योंकि काऊ छोड़ दी जाती है। काऊ <laughs> क्यों सामने आती है, अंजलि पूछ रही है, क्योंकि काऊ घूमती रहती है, सामने आ जाती है। अब इसके कारण तो तुम ही ढूंढ के मुझे बताना। लद्दाख इज राइट आंसर है ना। लद्दाख में हमारे आप देखेंगे, लद्दाख अभी आपने देखा था, ये हमारे इस तरीके से, तो लद्दाख में हमारे लगभग साढ़े चार हजार मीटर की ऊंचाई पर हमारे जो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स है उसने सबसे ऊंचा ऑप्टिकल टेलीस्कोप लगाया है, जिससे कि हम लोग ये जो एक्चुअली क्या है, ये हेनले गांव में पहला डार्क नाइट सेट हमारा जो सेंचुरी बनाया जा रहा है। कहां पर? हेनले गांव में बनाया जा रहा है। यहां पर क्या होगा कि हम अलग अलग जगहों से पावरफुल टेलीस्कोप लगा करके ग्रह नक्षत्र ये सारी चीजें देखेंगे। लद्दाख में पहला हमारा डार्क नाइट स्काई रिजर्व बनाया जा रहा है, काफी महत्वपूर्ण हो जाएगा ये। यहां से हम लोग देख सकते हैं कई सारे तारे और सितारे। तो दोस्तों ये तो थी आज की क्लास। अब इस क्लास को खत्म करने से पहले आज आप लोगों को मैं ये बोलना चाहूंगा, जितने भी लोग हैं, क्लास कैसी लगी और आपको इनके जवाब देने हैं। तुंगेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पर स्थित है, क्या ये जवाब नहीं दे पाएंगे गूगल से सर्च करके? हमारे फर्स्ट इजरायली प्रेसिडेंट जो बहरीन की यात्रा पे गए उनका नाम बताना है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, गश्ते इरशाद या रेवोल्यूशनरी गार्ड ग्रुप जो है ये कौन से साल में ईरान ने स्थापित किया था? तीन प्रश्नों के जवाब हैं, एक एक लाइन का है, टाइप करना पड़ता है मुझको, लेकिन सिर्फ 36 लोग कमेंट करें, ये अच्छा लगता है क्या मेरे को? आज मुझे 100 व्यक्तियों के कमेंट कम से कम चाहिए और वो आप ही हो, आप ही के कमेंट नहीं आते हैं। यहां पे इस पूरे क्लास की पीडीएफ और हमारे साथ जुड़ने के लिए लिंक से लेकर के पीडीएफ तक सब कुछ मिलेगी हमारे जीके जीएस विद पंकज चौबे सर में। यहां पर आप आज जाके जुड़ सकते हैं। अगर अभी तक testbook supercoaching में आप नहीं जुड़े हो तो जाइए जल्दी से जुड़िए। एसएससी जीडी से लेकर के सीएचएसएल तक का कोर्स सब कुछ आपको इसमें सुपर कोचिंग में सुपर टीचर्स के द्वारा लाइव क्लासेस के द्वारा मिलने वाला है। और पंकज सी COUPON Code आपको धुआंधार डिस्काउंट दिलाएगा। धुआंधार डिस्काउंट जो है ये आपको दिलाने वाला है हमारे सुपर कोचिंग में, लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट, करंट स्टैटिक के बिना अधूरा और स्टैटिक करंट के बिना अधूरा, दो जिस्म एक जान है। इसीलिए 6 बजे के बाद अब 8 बजे भी पंकज सर आपसे जुड़ेंगे। तो जितने लोग यहां पर तैयार हैं उसका लिंक सर अभी आपको क्लास में देने वाले हैं कि भैया सर लिंक दे दे रहे हैं इसी क्लास में कमेंट में। जितने लोग इस क्लास के लिए तैयार बैठे हुए हैं, नई क्लास है, आप सभी का सपोर्ट और प्यार इसको बहुत चाहिए होगा। जितने भी लोग यहां पर है, इसका सपोर्ट और प्यार मुझे चाहिए होगा, नहीं तो भैया मजा नहीं आएगा। समझ रहे हो कि नहीं? <laughs> हाँ, मजा नहीं आएगा भाई साहब। सपोर्ट और प्यार पूरा चाहिए, बराबर भर भर के चाहिए। कोई ऐसा नहीं हो जो सपोर्ट और प्यार देने में पीछे हटे। और ये रहा आपको लिंक, ये मैंने कमेंट कर दे रहा हूं, ठीक है। बाकी का अपने टेलीग्राम ग्रुप पे तो दूंगा ही। सभी लोगों को यहां पर अपने 8 बजे आना है, बहुत शानदार क्लास है, ठीक है। चलिए बाय गाइस, टेक केयर। और जिन्होंने वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक करते जाइएगा।